आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ बहुत ही अच्छा सूजी का नाश्ता। एक चम्मच तेल में हम ढेर सारा नाश्ता बनाएँगे जो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनता है। ये देखिए, बहुत ही स्पॉन्जी, बिल्कुल सॉफ्ट और झटपट बनने वाला दस मिनट में। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लें।
Hello friends, welcome to my kitchen. Tina kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, इसमें डालेंगे हम डेढ़ कप सूजी। एक कप मैंने डाल ली है, हाफ कप सूजी और डालेंगे। आप सूजी कोई भी ले सकते हैं, बारीक भी ले सकते हैं और मोटी भी ले सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल है। साथ में हम डालेंगे इसमें हाफ कप दही। दही हमें नॉर्मल ही चाहिए, ज़्यादा ठंडा भी नहीं और ज़्यादा खट्टा भी नहीं। इसी में जितनी हमने सूजी ली है उतना ही हम इसमें पानी डालेंगे। डेढ़ कप इसमें मैंने यहाँ पानी डाला है, डेढ़ कप हम पानी डाल लेंगे। सेम कटोरी के मेज़रमेंट से ही मैंने मेज़रमेंट रखा है, आप कोई भी कटोरी कप का मेज़रमेंट रख सकते हैं। पानी और सूजी दही डालने के बाद हमें अच्छे से इसे मिक्स करना है। ये देखिए, बैटर हमारा रेडी हो गया है। सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम साइड में रखेंगे 10 मिनट के लिए ढककर, ताकि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। इसलिए हम ढक कर इसे साइड में रख देते हैं और आगे का प्रोसेस करते हैं। गैस पर पैन रखेंगे, इसमें हम डालेंगे टू टेबलस्पून तेल। टू टेबलस्पून तेल हमने डाल लिया है। गरम तेल में हमें डालना है वन टीएसपी जीरा, वन टीएसपी डालेंगे सौंफ, साबुत सौंफ लेनी है हमें, हाफ टीएसपी डालेंगे राई और एक चौथाई चम्मच डालेंगे हम इसमें हींग। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और एक मीडियम साइज का प्याज डालेंगे, दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई डालेंगे और एक टुकड़ा अदरक। तीनों चीज़ों को मैंने यहाँ बारीक चॉप कर लिया है और इसमें डाल लिया है। हमें इसे हल्का रोस्ट करना है, ओवर कुक नहीं करना है। अनियन को हमने हल्का रोस्ट कर लिया है। अब इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज का टमाटर। मैंने यहाँ मीडियम साइज का टमाटर लिया है, इसे बारीक काट लिया है। बारीक टमाटर को हम इसमें डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे हम सभी मसाले। हाफ टी एस पी हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, साथ में हम डालेंगे इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर। वन टी एस पी धनिया पाउडर लिया है। नमक हम टेस्ट के अनुसार डालेंगे, आप स्वाद अनुसार नमक ले लें इसमें। साथ में हम डाल देंगे इसमें one T S P red chilli powder. लाल मिर्ची आप अपनी टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच लेंगे हम इसमें गरम मसाला। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी, सूखी हुई मेथी डालेंगे एक चम्मच। हाफ टी एस पी डालेंगे शुगर। शुगर हम इसलिए डालते हैं कि इसमें एक हल्का सा टेस्ट देने के लिए। शुगर डालने के बाद इसका मसाले का टेस्ट है बढ़ जाता है, इसलिए हम बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, हाफ टी एस पी डालेंगे। सभी मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे, लेकिन हमें बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, ओवर कुक नहीं करना है। टमाटर हमें खड़े खड़े ही रखना है। हल्का सा सॉफ्ट होते ही टमाटर हमारा मसाला रेडी हो जाएगा, इसलिए हमें हल्का सा कुक करना है। ये देखिए टमाटर हमारा हल्का कुक हो गया, आप देख सकते हैं हल्का सॉफ्ट ही रखना था। अब इसमें डालेंगे हम चार मीडियम साइज के बॉईल आलू। आलू को मैंने यहाँ मैश कर लिया है, आलू को मैश करके हम इसमें डाल देंगे।
आलू को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये नाश्ता आप एक बार ज़रूर बना के देखिए, बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी बनता है, बिल्कुल ब्रेड की तरह लगता है, सैंडविच खा रहे हैं वैसा लगता है और झटपट बन जाता है। बहुत कम मेहनत में, बहुत कम टाइम में आप झटपट बना सकते हैं। टिफ़िन बॉक्स में भी आप इसे डाल सकते हैं। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है। ये देखिए, आलू का मसाला हमारा बनकर रेडी है, बहुत चटपटा बना है। इसे हम नीचे उतार लेते हैं। ये देखिए, दस मिनट हो गया है, बैटर हमारा अच्छे से फूल गया है। ये देखिए, आप देख सकते हैं सूजी हमारी अच्छे से फूल गई है। अब इसमें डालेंगे हम नमक। वन टीएसपी मैंने यहाँ नमक डाला है। नमक आप स्वादानुसार डाल सकते हैं। हाफ टीएसपी डालेंगे हम इसमें बेकिंग पाउडर। हमें बेकिंग पाउडर लेना है हाफ टीएसपी। आप इसकी जगह बेकिंग सोडा भी ले सकते हैं, एक चौथाई चम्मच। वन टीएसपी डालेंगे हम इसमें तेल। तेल हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हमें इसे दोबारा से मिक्सी में भी ग्राइंड करना है ताकि हमारा एक प्रॉपर बैटर रेडी हो जाए। इसलिए सबसे पहले हमें मिक्स कर लिया है। अब मैंने यहाँ मिक्सी का जार लिया है। मिक्सी के जार में हम बैटर को डालेंगे और अच्छे से ग्राइंड करेंगे। एक अच्छा सा थिन बिल्कुल मुलायम बैटर रेडी करेंगे हम इसका एक समान। सूजी हमारी अच्छे से मिक्स हो जाएगी और एक बहुत ही अच्छा घोल रेडी हो जाएगा। इसलिए हमें इसे ग्राइंड करना है। आप चाहे तो थोड़ा थोड़ा डाल के भी ग्राइंड कर सकते हैं। ये देखिए हमारा बैटर बनकर रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा फॉर्मेट लग रहा है। आप देख सकते हैं जाली भी उठ रही है। अब गैस पर रखेंगे हम तवा। मैंने यहाँ लोहे का तवा लिया है। लोहे के तवे को मैंने यहाँ हल्का सा ऑयल लगाया है टिश्यू पेपर पर और अच्छे से ग्रीस कर लिया है। आप नॉन स्टिक पैन या नॉन स्टिक तवे पे बना सकते हैं। अगर उसके ऊपर बना रहे हैं तो आपको ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल ऑयल फ्री बना सकते हो आप। अब इसके ऊपर थोड़ा सा पानी लगाएंगे। पानी से मैंने यहाँ ऑयल को साफ़ कर लिया है। ये देखिए टिश्यू पेपर से बिल्कुल अच्छे से साफ़ कर दिया है मैंने ऑयल को। अब इसके ऊपर हम बैटर डालेंगे। ये बिल्कुल परफेक्ट तैयार है हमारा तवा। बैटर को हमें बीच में ही डालना है, बैटर अपने आप से ही फैल जाएगा। ये देखिए मैं यहाँ दो चम्मच बैटर डाल रही हूँ। आप अपनी इच्छा अनुसार बड़ा छोटा जो भी साइज़ बनाना चाहते हैं उतना बैटर डाल लीजिए। ये देखिए बैटर अपने आप फूल रहा है। आप देख सकते हैं महीन महीन जाली भी दिख रही है कितने अच्छे से। अब इसे लो फ्लेम पर हम इसे कुक करेंगे। एक तरफ से कुक होने के बाद हम इसे दूसरी तरफ पलटेंगे। सबसे पहले ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ एक साइड से पलट कर कितने अच्छे से सीख गया है। इसमें बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये इजीली बहुत ही अच्छे से बन जाता है। ये देखिए कितने अच्छे से आप देख सकते हैं निकल गया है। अब इसे दूसरी तरफ से पलट देंगे। जो हमने मसाला रेडी किया है आलू का वो हम इसके ऊपर फैलाएंगे। दूसरी तरफ से सीखने के लिए हम छोड़ देते हैं, हमें कोई भी ऑयल नहीं लगाना है। इसी तवे पे हम सभी को बना लेंगे बिना ऑयल के। ये देखिए आलू का मसाला आप जितना पतला मोटा जितना रखना चाहते हैं फैला लीजिए इसके ऊपर। इसी तरह से मैं यहाँ पतला पतला फैला रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं फैलाएंगे हम, थोड़ा पतला पतला हमने यहाँ आलू का मसाला फैला लिया है।
अब हम दूसरी तरफ़ से इसे पलट लेंगे। इसे बनाने में बहुत टाइम नहीं लगता है, दो मिनट में ये सीख जाता है। ये देखिए कितने अच्छे से सीख गया है नीचे से। हम इसे थोड़ा सा नीचे से भी आलू का जो मसाला हमने डाला है उस तरफ़ से भी हम थोड़ा सा इसे प्रेस करके अच्छे से सेक लेते हैं। हल्का सा सेकना है हमें और वापस से पलट लेना है। ये देखिए हमारा कितना अच्छा नाश्ता बन गया है। देखते ही मुँह में पानी आता है। खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटा है। इसे आप किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है और नारियल की चटनी के साथ तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये देखिए हमने इसे फोल्ड भी कर लिया है। आप देख सकते हैं देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है, खाने में भी उतना ही यमी है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए, सबको बहुत पसंद आएगा ये नाश्ता। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा और कमेंट करके बताइए कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा है। इसी तरह से हम सभी को बना के रेडी कर लेंगे। अब हम इसे प्लेट में रख लेते हैं। इसी तरह से हम सभी को बना लेते हैं एक एक करके। दूसरा बनाने से पहले हमें इसे पानी से साफ़ करना है। तवे को हमें सबसे पहले पानी से साफ़ करना है ताकि जो दूसरा बैटर हम डालेंगे वो बिल्कुल चिपके नहीं और बिल्कुल प्रॉपर अच्छे से बिना किसी मुश्किल के निकल जाए। बहुत ही इजीली बन जाता है। ये देखिए मैंने यहाँ तवे को पानी से साफ़ कर दिया है, दोबारा फिर से बैटर डाल दिया है। इसी तरह से हम सभी बना के रेडी कर लेते हैं नाश्ते को। ये देखिए मैंने इसे प्लेट में रख लिया है। मैंने यहाँ नारियल की चटनी के साथ सर्व किया है। आप हरे धनिए की चटनी के साथ, टमाटो की चटनी के साथ, किसी भी चटनी के साथ इसे खा सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही स्पॉन्जी है, बिल्कुल ब्रेड के जैसे लगती है। खाते वक्त ऐसा लग रहा है जैसे कि हम ब्रेड खा रहे हों, इतना स्पॉन्जी बनता है ये। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर कर लें न्यू मोर रेसिपीज के लिए। हम जल्द एक न्यू recipe के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।